iOS को एक सिंपल ऑपरेटिंग सिस्टम माना जाता है बट उसके साथ साथ इसमें बहुत से फीचर्स भी ऐड होने लगे हैं, जो कि स्मार्टफोन्स को यूज़ करने के एक्सपीरियंस को बदल के रख देते हैं, चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा सिंपल बना देते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि iOS के जो फीचर्स होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ काम करते हैं एंड आईफोन्स के साथ एक एडिक्शन सा हो जाता है। सो आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ बहुत यूजफुल tips and tricks बताने वाला हूँ, जो कि आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। So make sure to subscribe this channel along with bell icon. Hey guys, myself Ankit, you are watching GadgetsLife. Let's begin. अगर आप अपने आईफोन के गैलरी में किसी पर्टिकुलर एल्बम का जो फोटो बाहर आपको शो होता है उसको चेंज करना चाहते हो तो आपको सिंपली फोटो पे क्लिक करके रखना होगा एंड मेक की फोटो पे क्लिक करना होगा, तो वो पर्टिकुलर फोटो आपकी जो एल्बम है उसके बाहर शो होगा। आप इस फोटो को कभी भी चेंज भी कर सकते हो, तो आपकी चॉइस आप किसी पर्टिकुलर एल्बम में कौन सा फोटो देखना चाहते हो। अगर आप जल्दी में हो, आपको आईफोन में कोई कैलकुलेशन करनी है फटाफट से, तो आपको कैलकुलेटर ओपन करके कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आपको केवल नीचे की तरफ स्लाइड करना है। उसके बाद यहाँ पे आप जब डिजिट्स डालेंगे, कोई भी आप ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, लाइक मैंने two plus two equal to four करा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं आंसर यहाँ पे आ गया है। तो आपको केवल सिंपली यहाँ पे चीज़ों को डाल देना, आपको सिंपल एक फटाफट से कैलकुलेशन आईफोन करके दे देगा। अब ये वाली टिप काफ़ी फन टू डू है, इसको मैं काफ़ी मतलब फन के लिए कर लेता हूँ कई बार। तो आप देख सकते हैं आपकी लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशन वगैरह इकट्ठे हो जाते हैं, तो आपको एक एक करके हटाने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल एक दोनों फिंगर से एक साथ दो बार स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे ये देख सकते हैं क्लियर हो जाएंगी। तो आप तीन या चार कितने भी फिंगर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो एक बार में काफ़ी फन टू डू है एंड आपके नोटिफिकेशन वगैरह भी यहाँ से क्लियर हो जाएंगी। अगर आप एक स्क्रीन से दूसरी स्क्रीन पे बहुत सारी एप्लीकेशंस को शिफ्ट करना चाहते हो, मतलब कोई पर्टिकुलर एक एप्लीकेशन को नहीं बल्कि बहुत सारी एप्लीकेशन लाइक तीन या चार या एक बारी में आप शिफ्ट करना चाहते हो, तो वो भी आप कर सकते हो। आप सिंपली इस तरीके से देर तक दबा के रखेंगे एंड इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेनी है कितनी भी एप्लीकेशन आपको यहाँ पे ट्रांसफ़र करनी है एक पेज से दूसरे पेज पे, एंड वो सिंपल तरीके से शिफ्ट हो जाएंगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। आप कितनी भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर सकते हो। अब किसी पर्टिकुलर फोटो को आप अपने आईफोन में हाइड करना चाहते हो, अपने आईफोन को आप किसी को दे रहे हो तो आप चाहते हो प्राइवेसी मेंटेन रहे एंड कोई पर्टिकुलर फोटोज़ उनको आप छुपाना चाहते हो, तो आपको सिंपली एडिट पे जाना होगा। उसके बाद आप देख सकते हैं ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पे इस ऑप्शन में क्लिक करके मार्कअप में क्लिक करके सिंपली आपको कोई भी शेप वगैरह सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे for example rectangle and solid वाला आपको ऑप्शन क्लिक कर लेना है। कोई भी कलर आप चूज़ कर सकते हो। तो बेसिकली आपको एक लेयर चढ़ानी है उस फोटो के ऊपर इस शेप की। तो आप देख सकते हैं पूरा एक ग्रीन वॉलपेपर जैसा बन गया, तो उनको पता ही नहीं चलेगा कि एक्चुअल में ये एक फोटो है या क्या है। एंड आप इसको रिवर्ट बैक भी कर सकते हो। एडिट में जाके आपको सिंपली यहाँ पे रिवर्ट पे क्लिक करना होगा एंड आपको ये वापस से वही फोटो एक बना के दे देगा। अब कुछ लोग होते हैं जिनको अपने आईफोन में रिकॉर्डिंग करनी होती है गानों के साथ, मतलब वो अपने स्पीकर में या फिर ब्लूटूथ डिवाइस में किसी में भी गाना प्ले कर रहे हैं, तो सिंपली कैमरा ऐप में जाके आपको इस तरीके से ड्रैग करके रिकॉर्डिंग को ऑन कर देना है। यानी कितनी भी देर की आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो। उसके बाद आपको बंद करने के लिए इस तरीके से स्लाइड भी कर सकते हैं या फिर बीच में रेड पोर्शन था उस पर क्लिक करके आप रिकॉर्डिंग को बंद कर सकते हैं। तो वीडियो में अगर आप जाएंगे तो ये चीज़ काम नहीं करती है पर्टिकुलरली, आपको फोटोज़ में जाके इस चीज़ से इस तरीके से ड्रैग करके आप उस चीज़ को रिकॉर्ड कर सकते हो म्यूज़िक के साथ भी।
अब ये चीज़ तो सबको ही पता है आई थिंक कि आप किसी भी फ़ोटो को पर्टिकुलरली किसी भी इमेज को अपने आईफोन में हाइड कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है हाइड का, एंड उसके बाद ये एक अलग से एक कैटेगरी में चले जाता है, हिडन कैटेगरी में। तो आप बैक करके देखेंगे तो नीचे आपको यहाँ पे एक कैटेगरी देखने को मिल जाएगी हिडन। बट जो आईफोन यूज़ करता है, जिसको नॉलेज है, तो वो देख सकता है कि हिडन में भी यहाँ पे कौन सा फोटो अवेलेबल है। तो आपको ये भी ऑप्शन हटाने का ऑप्शन यहाँ पे आईफोन में मिलता है। तो आपको सिंपली यहाँ पे फोटोज़ को सर्च करना होगा एंड उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हिडन एल्बम का। इसको आपको सिंपली यहाँ से टर्न ऑफ कर देना है, तो वहाँ से जो हिडन का ऑप्शन है वो भी गायब हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपकी जो प्रिवेसी पूरी मेंटेन हो रही है एंड जो फोटो है वो टोटली गायब हो गया। आपको अगर रिवर्ट बैक करना है तो आप सेटिंग्स से जाके उसको वापस से वहाँ पे अवेलेबल भी कर सकते हैं, आप उसको सिंपली किसी भी एल्बम में दोबारा रिवर्ट भी कर सकते हो। अब आईफोन में बैक टैप करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आई थिंक ये चीज़ तो बच्चे बच्चे को पता है, बट इसमें आपको एक हिडन फीचर और देखने को मिलता है। अगर आप अपने आईफोन को होल्ड कर रहे हो तो आप साइड से भी दो बार क्लिक करके स्क्रीनशॉट को क्लिक कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। मैं इसको पर्सनली काफ़ी यूज़ करता हूँ क्योंकि बैक में कई बार ऐसा अवेलेबल नहीं हो पाता हाथ के हम उसको स्क्रीनशॉट को ले पाएँ। बट एक चीज़ और आप देखेंगे कि मैं दूसरे हाथ से कर रहा हूँ तो ये चीज़ नहीं हो रही है, बल्कि मैं उसी हाथ से करूँगा तो ये फिर दोबारा से स्क्रीनशॉट ले लेगा। तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है, काफ़ी यूज़फुल फीचर है जो कि स्क्रीनशॉट्स लोग लेते रहते हैं। अब फोटोज़ की बात तो हो गई, बट आप चाहते हो कोई ऐसी वीडियो आपके आईफोन में जो कि आप हाइड करना चाहते हो, जो कि कोई ना देख पाए, तो उसका भी आपको ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, एक ट्रिक देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको सिंपली एडिट पे जाना होगा एंड एडिट में जाने के बाद यहाँ पे आपको क्रॉप वाले ऑप्शन में जाके आप देख सकते हैं, इसको सिंपली बिल्कुल आप छोटा कर दीजिए, क्रॉप कर दीजिए। उसके बाद आप देख सकते हैं वो चीज़ आप यहाँ आपको शो ही नहीं होगी एंड ऐसा लगेगा कोई मतलब कि एक आपकी अलग सी वीडियो बन जाएगी, इसमें आपकी कोई भी चीज़ विजिबल नहीं होगी। तो आपको सिंपली अगर इसको रिवर्ट बैक करना है तो यहाँ पर आपको एडिट पे जाना होगा एंड रिवर्ट पे जाना होगा, तो ये ओरिजिनल फाइल आपकी दोबारा से वापस से आ जाएगी। तो आप इसको इस तरीके से रिवर्ट कर सकते हो। अब जिन लोगों को गाने वाने का बहुत ज़्यादा शौक है तो सिंपली आईफोन में एक इनबिल्ट फीचर देखने को मिल जाता है। आपको कंट्रोल सेंटर में जाना होगा, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको म्यूजिक रिकग्निशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। मतलब इनबिल्ट शज़ैम आपको इसमें देखने को मिलता है। आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अलग से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। तो कोई भी गाना कहीं भी प्ले हो रहा है, आपको कंट्रोल सेंटर से नीचे स्वाइप करना होगा एंड सिंपली यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो गाना आपको रिकग्नाइज करके पहचान के आपको ये दे देगा कि कौन सा गाना है। तो काफ़ी कमाल की चीज़ है, कुछ लोगों को शायद हो सकता है ये चीज़ ना भी पता हो। अब ऐसी टिप की बात करते हैं जो कि टाइपिंग के लिए स्पेशली बहुत ज़्यादा यूजफुल है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सामने आपके एक सेंटेंस दे रखा है एंड अगर मैं दो बार ही टैप करता हूँ तो आप देख सकते हैं उस वर्ड को, ये पर्टिकुलर वर्ड को सिलेक्ट कर लेता है। एंड अगर आप तीन बार टैप करेंगे तो पूरे के पूरे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेता है, मतलब होल सेंटेंस को सिलेक्ट कर लेगा। तो सिलेक्ट ऑल करने के लिए आपको तीन बार ही टैप करना होगा। ये वाली टिप भी टाइपिंग के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। आप देख सकते हैं, मैं आप कोई पर्टिकुलर कोई भी चीज़ टाइप करते हैं अपने आईफोन में तो कुछ भी आप लिख सकते हैं। मैंने लिखा है गाइस सब्सक्राइब, तो आपको अंडू करने के लिए तीन फिंगर्स को आपको लेफ्ट की तरफ स्वाइप करना होगा, आप देख सकते हैं, एंड ये अंडू हो जाएगा। एंड आपको अगर कोई चीज़ ऐसी देखनी है जो कि आपने पहले क्या टाइप करी थी, आप उस स्टेप पर जाना चाहते हो, तो आप अंडू या रीडू आप सिंपल इस तरीके से कर सकते हो। लेफ्ट में स्वाइप करोगे तो अंडू हो जाएगा एंड राइट में आप अगर स्वाइप करोगे तो वो रीडू हो जाएगा।
सो गाइज कैसे लगी आपको ये tips and tricks मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना, अपने ओपिनियन ज़रूर देना। एंड अगर आपको कोई एक्स्ट्रा tips and tricks पता है आईफोन की तो मुझे कमेंट्स में वो भी बताना, मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में उनको ज़रूर ऐड करूंगा। तो अगर वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हैं तो please make sure to subscribe this channel along with bell icon. मिलते हैं मेरे इसी तरीके की कोई नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Till then take care.